Hello everyone and welcome back to my channel. My name is Bushra Khan. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ऐसे डेली यूज सेंटेंसेस जिसमें हम Idioms का यूज करेंगे। सो वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है, प्लीज वीडियो एंड तक देखें और एक रिक्वेस्ट, अगर वीडियो पसंद आए तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो फर्स्ट is, यह पुस्तक हाथों हाथ बिक गई, मींस फटाफट ये किताब जो है वो बिक गई। अब इस सेंटेंस को आपको इंग्लिश में बोलना है और इसमें इडियम भी यूज करना है। सो आप कैसे बोलेंगे? सो आपको कहना होगा this book was sold like hot cakes. अब नेक्स्ट देखिए, अगर आप कहते हैं यह तो केवल फजूल का बहाना दिखाई देता है, मींस ये बिल्कुल फजूल का बहाना है, सो आप इसको इंग्लिश में कैसे कहेंगे? सो आपको कहना होगा this seems to be only a lame excuse. Lame excuse means बिल्कुल फजूल का बहाना। नेक्स्ट देखिए, आपका यहाँ कैसे आना हुआ? हम नॉर्मली पूछ लेते हैं और भाई कैसे आना हुआ। सो इसको इंग्लिश में बोलना है और थोड़ा अच्छे से बोलना है तो कैसे बोलेंगे? सो हमें कहना होगा व्हाट ब्रिंग्स you here. याद रखिएगा ये सेंटेंस वजह पूछने के लिए यूज किया जाता है, मींस क्या वजह थी या आप किस काम की वजह से आए हैं। नेक्स्ट देखिए, अपना उल्लू सीधा करने की कोशिश मत करो। हम यूजुअली ये सेंटेंस बोल देते हैं लेकिन पता नहीं होता इसे इंग्लिश में कैसे बोलना है। सो आपको कहना होगा don't try to grind your own axe. अपना उल्लू सीधा करना मीन्स अपना काम निकलवाना। सो अगर कोई अपना काम आपसे निकलवा रहा है तो आप इंग्लिश में ये सेंटेंस उसके सामने बोल सकते हैं, बट ध्यान से। नेक्स्ट is, मैं दुविधा में हूं कि क्या करूं, मीन्स कंफ्यूज हूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं। अब आपको इसको इंग्लिश में बोलना है तो आपको कहना होगा I am in a fix, what to do. Next is, वह सूख कर कांटा हो गई है। यूजुअली हमारे ग्रैंड पेरेंट्स ये बोल ही देते हैं, सो इसको इंग्लिश में बोला जाएगा she is reduced to a skeleton. Next is, क्या तुम यह उसके मुंह पर कह सकते हो? सो इसको इंग्लिश में कैसे कहा जाएगा? सो आपको कहना होगा can you say it to his face. Next देखिए, इसके अलावा कोई चारा नहीं था, मींस इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था। सो इसको इंग्लिश में कैसे कहा जाएगा? सो आपको कहना होगा there was no other option. Next देखिए, उसने मुझे लड़ने के लिए ललकारा, मींस उसने मुझे लड़ने को कहा कि आओ मुझसे लड़के दिखाओ। सो इसको इंग्लिश में कहा जाएगा he dared me to fight him. अगर आप कहते हैं मैं इस बकवास को सहन नहीं कर सकता, सो इसको इंग्लिश में कैसे कहा जाएगा? सो आपको कहना होगा I can't stand this nonsense. एक और देखिए, उसकी सारी आशाएं मिट्टी में मिल गईं। मिट्टी में मिल जाना मीन्स बर्बाद हो जाना, बिल्कुल खत्म हो जाना। सो इसको इंग्लिश में कहा जाएगा all his hopes are doomed.
नेक्स्ट देखिए, आपने मेरे मन की बात कह दी है। हम यूजुअली ये सेंटेंस बोल देते हैं बट English में थोड़ी प्रॉब्लम होती है इसको बोलने में, सो आपको कहना होगा you have spoken out my mind. अच्छा, एक सेंटेंस है, मैं उसे शक्ल से जानता हूं, नाम से नहीं। ज्यादातर ऐसा होता है हमारे साथ, हम किसी को बाय फेस जानते हैं बट उसके नाम से नहीं जानते। सो आपको कहना होगा I know him by face and not by name. वह हमेशा मेरे रास्ते में टांग अड़ाता है। किसी के रास्ते में टांग अड़ाना मीन्स किसी के काम में दखल अंदाजी करना, उसके काम में इंटरफेयर करना। सो, अगर इसको English में बोला जाएगा तो इसको कहेंगे he always stands in my way. एक और देखिए, अब ये वाला जो सेंटेंस है वो ज्यादातर पढ़ने वाले बच्चों को बोला जाता है कि वह किताबी कीड़ा है। किताबी कीड़ा मीन्स जो इंसान बहुत ज्यादा पढ़ता हो। सो, इसको English में कहा जाएगा he is a bookworm. अब जो नेक्स्ट सेंटेंस है आप उसको कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके अकॉर्डिंग इसकी English क्या होगी। यह तुम्हारे भले की बात है। और आज की वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आई हो तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।